तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से RMS LIVE LEARNING में और मैं हूं रमेश सिंह। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप Paytm में सेव किए गए कार्ड को रिमूव कैसे कर सकते हैं। Paytm अकाउंट में आप इजीली अपने डेबिट और क्रेडिट कार्ड को सेव करके रख सकते हैं, उनके थ्रू ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने कई सारे कार्ड्स अपने Paytm में ऐड किए हुए हैं और आप उन्हें रिमूव करना चाहते हैं और नहीं जानते कि कैसे करते हैं तो इस वीडियो में आप सीख जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, अब और ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों Paytm पर सेव्ड कार्ड्स को रिमूव करने के लिए आपको Paytm ओपन करके टॉप लेफ्ट कॉर्नर में अपने प्रोफाइल आइकन पर क्लिक करना है और नेक्स्ट इंटरफेस में थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आप यूपीआई एंड पेमेंट सेटिंग्स का ये ऑप्शन देख सकते हैं, इस पर आपको क्लिक करना है, जिसके बाद आपके बैंक अकाउंट की डिटेल आपके सामने आएगी। तो गाइस यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आप सेव्ड कार्ड्स का ये ऑप्शन देख सकते हैं, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही इस तरह से Paytm में सेव्ड आपके सभी कार्ड्स आ जाएंगे। तो गाइस जिस कार्ड को आप अपने Paytm से डिलीट करना चाहते हैं उसके सामने ये थ्री वर्टिकल डॉट्स पर आपको क्लिक करना है, जिसके बाद बॉटम साइड से एक पॉपअप ओपन होगा। तो इसमें आपको डिलीट कार्ड ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, जिसके बाद एक और पॉपअप ओपन होगा। तो इसमें आपको finally yes delete card option पर क्लिक कर देना है, जिसके बाद कुछ ही देर में सिलेक्टेड कार्ड आपके Paytm अकाउंट से डिलीट हो जाएगा। इसी तरह से दोस्तों बाकी अदर कार्ड्स जो आपने अपने Paytm अकाउंट में सेव करके रखे हुए हैं उन्हें भी आप वन बाय वन करके ठीक इसी प्रकार से अपने Paytm अकाउंट से परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं। डिलीट करने के बाद यहाँ पर ऐड न्यू कार्ड ऑप्शन पर क्लिक करके आप कभी भी अपने Paytm में न्यू डेबिट या फिर क्रेडिट कार्ड सेव करके रख सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, मिलता हूँ आपको इसी तरह की नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में किसी न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।